हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं पूनम स्वागत करती हूं आपका let's vlog with Poonam में। आज मैं शेयर कर रही हूं आप सबके साथ लौकी के रायते की रेसिपी। ये खाने में बहुत ही टेस्टी है और आप एक बार मेरे कहने से इसको ज़रूर बना के देखिए। एक बार बनाएंगे आप तो दोबारा बनाने को और खाने को मन करेगा आपका। तो चलिए करते हैं हम तैयारी। यहाँ पे मैंने एक लौकी ली है, ये आधा किलो लौकी है। इसको मैं हाफ पीस में कट कर लूँगी, यानी कि एक पाव लौकी हम लेंगे। यहाँ पर जो लौकी ली है इसको मैं अच्छे से छिलका उतार लूँगी और इसको छिलका उतारने के बाद धो लेंगे अच्छे से और इसको छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। यहाँ पर मैंने इसको छोटे-छोटे पीसेस में कट किया है। अगर आप चाहें तो इसको आप कद्दूकस करके भी ले सकते हैं। देखिए छोटे-छोटे पीसेस में कट किया मैंने और यहाँ पे मैंने थोड़ा सा पानी ऐड किया है और ये इसको हम उबलने के लिए रख देंगे। यहाँ पर 10 मिनट के अंदर ही हमारी जो ये लौकी थी वो पक चुकी है। इसको मैंने मीडियम गैस पे रखा था और यहाँ पर मैं इसको निकाल करके देख लूँगी और ये अच्छे से पक चुकी है। इसको मैं साइड में ठंडा होने के लिए रख दूँगी। अब मैं आगे की तैयारी करती हूँ। यहाँ पर मैंने एक प्याज लिया है, छः से सात लहसुन की कलियाँ, दो हरी मिर्च। इनको मैं कुंडी है जो ये, या आप सिलबट्टा है तो सिलबट्टे में या फिर मोम दस्ते में इसको अच्छे से कूट लीजिए। इसको मिक्सी में ग्राइंड नहीं करना है क्योंकि मिक्सी में वो टेस्ट नहीं आएगा जो इस तरह से इसको कूटने में आएगा। इस तरह से लहसुन, प्याज और हरी मिर्च को कूटने से अलग ही टेस्ट आएगा आपके इसमें। यहाँ पर जो हमारी लौकी है इसको भी मैं इसी में डाल करके अच्छे से इसको थोड़ी सी दो चोट मार लूँगी। दो चोट मारने से ही इसको अच्छे से ये हो जाएगी। ज़्यादा बारीक नहीं करना है इसको, थोड़ा सा रफली ही रखना है। और ये जो लौकी का पानी इसको भी मैं साइड में रख लूँगी। ये जो रायता का लिए दही लेंगे उसमें ये ऐड कर दूँगी मैं। देखिए यहाँ पे मैंने ज़्यादा इसको बारीक नहीं कूटा है और यहाँ पे मैंने एक पाव दही ली है और इसको अच्छे से मैश कर लूँगी। और यहाँ पे जो पानी था हमारा लौकी वाला इसको ऐड कर दूँगी और ये थोड़ी देर के लिए इसको मैं अच्छे से देखिए ये हमारा जो रायते के लिए दही है वो अच्छे से तैयार होगी। और जो हमने जो पेस्ट तैयार किया था वो इसमें डाल दूँगी। याद रहे यहाँ पे प्याज, लहसुन और जो हरी मिर्च को हमें रफली ही कूटना है, यहाँ पे ज़्यादा बारीक मत कूटना, वरना तो इसका अलग-अलग टेस्ट और जो हर चीज़ का वो नहीं आएगा। अब हम इसमें मसाले ऐड करते हैं। यहाँ पर मैंने एक चम्मच जो है नमक की ली है, सादा नमक है ये। और यहाँ पर मैंने जो काली मिर्च है वो एक चुटकी थोड़ा सा लिया है। और यहाँ पर आधा चम्मच जो है मैंने लाल मिर्च पाउडर लिया है। और ये ब्लैक सॉल्ट, ब्लैक सॉल्ट वो ये मैंने आधा चम्मच ही ये लिया है। और यहाँ पर मैंने कुटा हुआ जीरा लिया है, ये भी आधा चम्मच लिया है। अब इस जो मसाले हैं इनको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे इसमें। और ये हमारा जो रायता है तैयार हो गया है। इसमें मैं बाद में जीरे का तड़का है वो लगा दूँगी। अगर आप चाहे तो लगाएं, वरना तो इसमें हमने जीरे का पाउडर पहले ही डाला है।
और ये हमारा रायता है, एकदम से तैयार हो गया है। आप ज़रूर बना कर देखिएगा, ये बहुत ही टेस्टी लगता है गर्मियों के मौसम में तो खासकर और भी। और यहाँ पर मेरी वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई तो लाइक शेयर एंड कमेंट करिएगा। Thank you, bye.